जय हिंद साथियों। साथियों कुछ कमेंट आ रहे हैं कि बिना पढ़े CTET को कैसे पास करें। जी हाँ साथियों, आज आपको बताने वाले हैं कि बिना पढ़े आप जो है CTET को पास कर सकते हैं। बेरासी से लेकर के अस्सी नंबर आप ला सकते हैं, सिर्फ अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं। ये आपको लगभग दस मिनट का वीडियो होने वाले हैं। अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो आप CTET को पास कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, हो सकता है कि ये वीडियो आपको जो है CTET पास करने में बहुत हेल्प बना सकते हैं। और आप लोग को बता दूं कि अभी से लेकर के आपको बारह घंटा का समय बचा हुआ है, क्योंकि आज शाम हो गया है, आप शाम को वीडियो देख रहे होंगे और कल मॉर्निंग में ही सात बजे ही आपको जो है एग्ज़ाम में प्रवेश कर जाना है। यानी समझिए कि बारह घंटा का समय है, तो बारह घंटा में आप लोग जो है इस वीडियो को देख करके समझ करके जो है आप अपना CTET को क्वालिफाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, आप लोग को हम दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे ये है पेडागोजी का कुछ टैग वर्ड है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इधर है पॉजिटिव और इधर है नेगेटिव, ये दोनों टैग वर्ड है। तो ये आप लोग को देख लेना है। इनसे पहले आप लोग को बता दूं कि आपका एग्ज़ाम जो है ना वह एक सौ पचास मार्क का होता है और पासिंग मार्क तो पता है, या तो आपको बेरासी लाना है या नब्बे लाना है अगर आप जनरल कैटेगरी से है तो। तो देखिए एक सौ पचास नंबर का एग्ज़ाम होगा ना, तो एक सौ पचास में से आपको दो गो लैंग्वेज पेपर लेना पड़ता है। या तो आप लोग हिंदी इंग्लिश लिए होंगे या आप लोग जो है हिंदी और संस्कृत लिए होंगे। तो दो गो लैंग्वेज हो गया। तो दोनों लैंग्वेज में अगर हम गद्यांश और पदांश को देखते हैं तो पंद्रह नंबर का जो है गद्यांश पदांश एक लैंग्वेज में होगा और पंद्रह नंबर का फिर दूसरा लैंग्वेज में होगा। तो दो लैंग्वेज में अगर बात किया जाए कि गद्यांश और पदांश मिला करके जो है पंद्रह पंद्रह यानी तीस नंबर हो जाएगा। तो तीस में से अगर आप कुछ भी नहीं जानते होंगे, अगर कुछ भी आप नहीं जानते हैं, फिर भी आप तीस नंबर में अगर गद्यांश और पदांश को अगर आप लोग सॉल्व करेंगे तो आप बीस प्लस नंबर आप आसानी से ला सकते हैं, क्योंकि गद्यांश पदांश उतना हार्ड नहीं रहता है। आपको जो है ऊपर में जो कहानी या कविता दिया रहता है ना, उसी में आपका आंसर दिया रहता है, उसी में से आपको आंसर खोज करके लिखना पड़ता है। तो अगर कुछ भी नहीं जानते हैं, अगर आप लोग दसवां तो पास किए हैं या इंटर आप लोग पास किए हैं या D L Ed B Ed तो आप लोग किए होंगे, तो इतना अगर आप किए हैं तो फिर भी आप जो है तीस में से बीस नंबर जो आसानी से ला सकते हैं, इसमें कोई आपत्ति नहीं है। इसके लिए भी आप लोग को हम बता देते हैं कि गद्यांश और पदांश में क्या करना है। जो तीस नंबर का आपका गद्यांश और पदांश यानी दोनों लैंग्वेज में होगा, इसमें से आपको जो भी कविता हो या कहानी हो उसको ध्यानपूर्वक पढ़ना है। चाहे कविता हो या कहानी हो, आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और उसी में से आपका आंसर जो है मिल जाएगा। तो यहाँ पे लगभग हम बात कर लेते हैं कि 30 में से आप जो है 20 नंबर यहाँ पे गद्यांश और पदांश में ला लिए हैं, तो बाकी और कितना नंबर चाहिए, कम से कम बासठ नंबर और चाहिए। अब देखिए बासठ नंबर के लिए आप लोग को क्या करना है कि जिससे आप पास हो जाए। तो देखिए यहाँ पे इसी में देखिए आप लोग जो है पॉजिटिव और, और यहाँ पे नेगेटिव टैग वर्ड है, इधर है पॉजिटिव और इधर है नेगेटिव। तो देखिए अगर आपको क्वेश्चन पॉजिटिव दिखे तो आपको इधर वाला कुछ भी लाइन कुछ भी शब्द आप लोगों को कहीं पे मिल जाए तो आपको टिक कर देना है। अगर आपको क्वेश्चन नेगेटिव रहे और इधर वाला लाइन में से अगर कहीं भी सेंटेंस में ये सब आपको दिख जाए तो आपको जो है ये वाला टिक करना होगा। देखिए बता देते हैं कि कौन कौन सा है। यहाँ पे आप लोग जो है क्या कर सकते हैं, वीडियो को रोक कर, जी हाँ साथियों आप लोग को अभी जो है सही दिख रहा होगा कि वीडियो को रोक करके जो है ना आप जितना भी यहाँ पे हम शब्द लिखे हैं सभी को आप लोग देख लीजिए। जैसे यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे लिखा गया है कि सर्वांगीण विकास या करके सीखना, हस्तपरक अनुभव, सम्मान, लगाव, प्रोत्साहन, जिज्ञासा, बाल केंद्रित। तो इस तरह का अगर आपको वर्ड मिल जाए और क्वेश्चन पॉजिटिव रहे तो आपको टिक करना है। अगर आपको क्वेश्चन नेगेटिव रहे तो केवल मात्र सिर्फ ही रटना, याद करना, कंठस्थ करना, दंड, सजा, समस्या, बोझ, हतोत्साहित, अगर ये सब वर्ड आपको कहीं भी किसी भी ऑप्शन में मिल जाए तो आप लोग को टिक करना है। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे बहुत सारा यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव टैग वर्ड यहाँ पे हम लिखे हैं। तो अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो आप लोग को हम यही बताना चाहते हैं कि 10 मिनट के अंदर में तो हम पूरा तो नहीं बता सकते हैं, लेकिन जितना भी यहाँ पे टैग वर्ड है ना, आप वीडियो को रोक रोक करके सभी को समझ लीजिए, क्योंकि 12 घंटा का समय है। तो आप लिखेंगे नहीं, कलम नहीं चलाएंगे तो फिर भी आप लोग जो है मोबाइल में ही आप वीडियो को 2 बार या 4 बार या 5 बार, जितना बार हो अधिक से अधिक आप लोग देखिए। और जितना यहाँ पे टैग वर्ड अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ये सभी टैग वर्ड को आप जो है याद कर लीजिए, आपको क्वेश्चन जो एग्जाम में बन जाएगा। इसको हम नीचा ऊपर कर देते हैं, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट लेकर के भी इसको पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ पे अक्षर थोड़ा गड़बड़ है, क्योंकि हम किसी विद्यार्थी का जो कॉपी था उसी का फोटो हम खींचे हैं, क्योंकि इतना जल्दी में तो हम लिख नहीं सकते थे, इसलिए फास्ट में हम बना दिए हैं, क्योंकि आप लोग अधिक मात्रा में कमेंट कर रहे थे। देखिए अगर आप लोगों को सक्रिय दिख जाए या संसाधन या विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग, विभिन्न विविधता गतिविधि और क्वेश्चन पॉजिटिव रहे तो आपको टिक कर देना है। अगर निष्क्रिय रहे, रोजगार, व्यावसायिक, उच्च ग्रेड की शिक्षा कि आपको इतना मार्क लाना है, ये सब का अगर चर्चा किया रहे तो आपको क्या करना है, और नेगेटिव क्वेश्चन रहे तो आप लोग को टिक कर देना है। उसके बाद देखिए एक और पेज है यहाँ पे, बहुत सारा जो है यहाँ पे रिपीट भी हुआ है। देख सकते हैं कि इधर है बाल केंद्रित शिक्षा केवल मात्र, ये सब तो बता दिए। ये है निगेटिव वाला और ये है पॉजिटिव वाला। तो ये सब आप लोग जो है याद कर लीजिए। आप मोबाइल में जो है वीडियो को रोक रोक करके सभी शब्द को, अगर आप ट्रेन में भी जा रहे हैं ना तो ट्रेन पर भी आप जो है बैठे बैठे ये सबको देख सकते हैं। आप आसानी से जो है एग्ज़ाम को पास कर सकते हैं। इतना तो हम दावा कर सकते हैं, कर सकते हैं कि आप जो है अगर इतना भी कर लेंगे तो पास होने की संभावना बनती है। अगर आप कुछ भी नहीं किए हैं अभी तक तो इतना आप लोग ज़रूर कर लीजिए। हम जो है इसको नीचे स्क्रॉल डाउन कर दे रहे हैं, आप सभी शब्द को ध्यानपूर्वक देख लीजिए। तो देखिए कुल मिलाकर के इतना शब्द है, देख लिए। उसके बाद और कुछ हम बात कर लेते हैं कि हमेशा क्वेश्चन में बच्चा को जो है ना सही समझना है। अगर बच्चा गलत भी करेगा फिर भी आप बच्चा को सही समझना है और उसी को टिक करना है, वही ऑप्शन सही होता है। और शिक्षक जो होता है ना, वह शिक्षक का गलती रहता है। अगर बच्चा और शिक्षक वाला तो अधिकतर क्वेश्चन आता है, तो दोनों में आप लोग को ये देखना है कि बच्चा अगर गलती भी कर रहे हैं तो समझिए कि बच्चा ही सही है, और शिक्षक अगर कुछ भी कर रहे हैं तो शिक्षक को क्या करना है, नेगेटिव समझना है और बच्चा को पॉजिटिव समझना है, क्योंकि सभी क्वेश्चन क्या होता है, बच्चे पर आधारित ही क्वेश्चन आते हैं। तो इस तरह से जो है आप लोग सभी शब्द को यहाँ पे पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। और वीडियो को हो सके तो चार पाँच दस बार जितना बार भी हो ना, आप लोग अधिक से अधिक देखने का प्रयास कीजिए, क्योंकि यहाँ से आप जो CTET पास कर सकती है। और उसके बाद एक और बात बता देते हैं कि ये सभी जो है ना, ये, ये सब टैग वर्ड है। यहाँ पे देखिए ऊपर भी हम लिखे हुए हैं, ये सब टैग वर्ड है। आप चाहे तो यूट्यूब पे सर्च करके बहुत सारा पॉजिटिव नेगेटिव टैग वर्ड मिल जाएगा, वो सबको आप लोग जो है जा कर के देख लीजिए और आप लोग जो है एग्ज़ाम को पास कर सकते हैं। और उसके बाद भी अगर समय बचता है तो प्रीवियस ईयर का बहुत सारा क्वेश्चन हमारे चैनल पर भी है, वो सब भी आप लोग देख सकते हैं। हालांकि आपके पास अब समय नहीं है, बारह घंटा का समय है, या हो सकता है कि कोई वीडियो इसको बाद में देख रहे होंगे, उसके पास जो है दो या तीन घंटा का समय होगा, तो दो या तीन घंटा में उतना नहीं कर सकते हैं, लेकिन इतना शब्द को आप लोग जो है ज़रूर याद कर सकते हैं। चलिए एक बार फिर से इसको हम नीचे स्क्रॉल डाउन कर देते हैं। आप स्क्रीनशॉट लीजिए या वीडियो को रोक रोक करके जो है इसको आप एक बार समझ लीजिए। इनसे आप जो है CTET का एग्ज़ाम पास कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देख रहे हैं स्क्रीन पे आप लोग को दिख रहा होगा, इतना तो आप लोग ज़रूर कर सकते हैं। ठीक है, उम्मीद है कि आप लोग को यह वीडियो थोड़ा हेल्प मिलेगा। तो आप लोग अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, और कोई भी मन में कोई सा क्वेश्चन है तो कमेंट कर दीजिएगा। मिलेंगे फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।